दोस्तों, आज मैं आपको अमीर गरीब बहुओं की दावत कहानी सुना रही हूँ।
आज फिर आठ रोटियाँ बच गई। ये बच्चे भी ना रोटी बनने के बाद अपने पापा से पिज्जा की जिद करते हैं। अब आज फिर इतनी सारी रोटियाँ बच गई। इन्हें इस पेड़ के नीचे रख देती हूँ, कोई गाय आकर खा लेगी।
फिर वो महिला वहाँ पर बासी रोटी रखकर चली जाती है।
तभी वहाँ प्रिया और बिट्टू दो छोटे भाई बहन आते हैं और वो उन रोटियों को उठाकर अपने साथ ले जाते हैं।
देख बहन, इस वक्त यहाँ कोई नहीं है। चलो चलकर इस रोटी को उठा लेते हैं।
फिर वो बच्चे उन रोटी को उठाकर अपने घर ले आते हैं।
वो दो
माँ, ये लो जल्दी से इस रोटी को सेक कर हमें नमक के साथ दे दो।
लेकिन ये तुम कहाँ से ले आए? माँ कोई आंटी पेड़ के नीचे रखकर गई थी, वहीं से उठाकर लाए हैं। ये सुनकर ममता की आँखों में आँसू आ जाते हैं।
इसी तरह वो जैसे तैसे दिन काट रही थी।
माँ, पेट में बहुत दर्द हो रहा है। मैं जानती हूँ बेटा, तुम्हें ये दर्द क्यों हो रहा है? तुम्हें भूख के कारण ये दर्द हो रहा है ना?
माँ सुना है, अपने गाँव के शिवजी वाले मंदिर के बाहर आज भंडारा होने वाला है।
क्या? तू सच कह रहा है? चल, फिर अभी से चलकर लाइन में लग जाते हैं। ममता और बिट्टू जाकर भंडारे की लाइन में लग जाते हैं।
फिर थोड़ी देर बाद
दो दो पूड़ी और आलू की सब्ज़ी मिलती है। अरे, इससे तो हमारा किसी का पेट नहीं भरेगा। चल इसको एक तरफ़ रख देते हैं और दोबारा लाइन में लग जाते हैं। वो तो
वो सब फिर से भंडारे की लाइन में लग जाते हैं।
लेकिन भंडारे वाला उन्हें पहचान लेता है और उनको वहाँ से भगा देता है।
फिर वो बस वही पूरी लेकर घर आ जाते हैं।
और सभी एक एक पूड़ी खाकर सो जाते हैं। इसी तरह उनके दिन गरीबी में कट रहे थे। दरअसल ममता के पति मनमोहन का एक्सीडेंट हो गया था, जिसके बाद से उसने बिस्तर पकड़ लिया। अब उनके घर की हालत काफ़ी खराब हो गई। ममता ने काम ढूँढने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसे कहीं भी काम नहीं मिल रहा था, जिस कारण उन्हें ऐसे दिन देखने पड़ रहे थे।
फिर एक दिन
अरे ममता, सुना है तू कई दिनों से काम ढूंढ रही है। हाँ काकी, आप तो जानती हैं घर के हालात कैसे हैं, लेकिन मुझे कहीं भी काम नहीं मिल रहा। एक जगह घर के काम के लिए ज़रूरत है, तू कहे तो बात करूँ। हाँ हाँ काकी, जो भी काम हो मैं कर लूँगी। सरला ममता के लिए बात करती है और उसे एक घर में साफ़ सफ़ाई का काम मिल जाता है, जहाँ महीने के उसे तीन हज़ार रूपए मिलते हैं।
अब ममता को वहाँ काम करते करते कुछ महीने हो गए थे।
एक रोज उसकी मालकिन उससे अच्छा सुनो ममता, कल मेरे बेटे का जन्मदिन है तो मैं ना बहुत बड़ी दावत दे रही हूँ जिसमें बड़े घर के लोग आएँगे तो तू भी कल समय पर आ जाना और सब काम संभाल लेना। ठीक है मालकिन, मैं आ जाऊँगी।
अगले दिन जब सौम्या ममता के घर गई,
हाँ सारा घर बहुत अच्छे से सजा हुआ होता है और कई तरह के पकवान और मिठाइयाँ वहाँ बनाकर रखी होती हैं। उस दिन ममता अपने दोनों बच्चों को भी अपने साथ इस उम्मीद से ले जाती है कि वो भी आज बढ़िया दावत खा लेंगे।
तभी उसकी मालकिन वहाँ आकर कहती है,
ममता, आ गई तू? चल, अब सब मेहमानों को कोल्ड ड्रिंक देती जा और हाँ अपने इन बच्चों को एक तरफ़ बिठा दे। कहीं ऐसा ना हो ये खाने की किसी चीज़ को हाथ मार दे या कुछ गिरा दे। अगर ऐसा कुछ भी हुआ ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, समझी? ये पार्टी अमीर लोगों के लिए, तुम जैसे भिखारियों के लिए नहीं। जी मालकिन, आप चिंता मत कीजिए, ये बस दूर से पार्टी देखकर खुश हो जाएँगे। ममता की मालकिन
सौम्या बहुत ही खड़ूस थी, वो अपनी अमीरी पर बहुत घमंड करती थी।
कुछ देर बाद एक बड़ा सा केक आता है, जिसे देख बिट्टू और प्रिया के मुँह में पानी आ जाता है। बिट्टू और प्रिया की तरसती आँखें देख ममता को बहुत बुरा लगता है, लेकिन वो कर भी क्या सकती थी? ममता भूखे पेट अपने दोनों बच्चों को लेकर घर आ जाती है।
माँ, हमारा भी बहुत मन कर रहा था केक खाने का।
और वो स्वादिष्ट सा शाही दावत खाने को भी। कोई बात नहीं बच्चों, मैं तुम्हें किसी दिन बढ़िया दावत खिलाऊँगी।
क्यों मेरे दोनों बच्चों को झूठा दिलासा दे रही हो ममता? हम गरीबों के नसीब में कहाँ शाही दावत का सुख होता है?
कोई बात नहीं जी, कम से कम अब हमें सूखी रोटी नमक के साथ तो नहीं खानी पड़ रही, यही हमारे लिए काफ़ी है। इसके बाद वो चारों फिर वही दाल रोटी खाकर सो जाते हैं।
ऐसे ही दिन बीत रहे थे। एक दिन जब ममता थकी हारी अपने घर लौट रही थी,
से घर लौट रही थी तो उसे किसी आदमी की आवाज़ आती है।
कोई मेरी मदद करो, मैंने दो दिन से कुछ नहीं खाया। भूख के मारे मेरे प्राण निकल जाएँगे, कोई कुछ खाने को दे दो।
ममता उस व्यक्ति के पास आई और पूछती है।
क्या हुआ भाई साहब?
बहन जी, मैं दो दिन से भूखा हूँ, मैंने कुछ नहीं खाया, पेट में जोरों की भूख लगी है।
उस आदमी की बात सुनकर ममता को उस पर दया आ जाती है और वो अपने पल्लू में बंधे हुए तीस रुपए निकालती है और उस आदमी को सामने बने ठेले से रोटी और सब्ज़ी खरीद कर खाने को देती है और उसके बदले वो उसको
वो उसे एक चमकदार बर्तन देता है।
तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बहन, जो तुमने इस भूखे का पेट भरा। मेरी तरफ़ से ये बर्तन तुम रख लो, ये तुम्हारे काम आएगा।
ममता उस बर्तन को अपने साथ ले आती है और रसोई के एक कोने में रख देती है।
ऐसे ही कुछ दिन और बीत गए।
अपने दोनों बच्चों के साथ मंदिर जाती है और वहाँ जाने के बाद बिट्टू अपनी माँ से,
माँ, ये भगवान की मूर्ति के आगे पेटी किस लिए रखी है?
बेटा, ऐसी मान्यता है कि हमें जो भी भगवान से मांगना हो, वो एक कागज़ में लिखकर इस पेटी में डाल दो तो हमारी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। अपनी माँ की ये बात उन दोनों के दिल में बैठ जाती है।
फिर अगले दिन
मैंने तो खाने में शाही खाना मांगा है, तुमने क्या मांगा है?
मैंने तो अपने लिए केक मांगा है और साथ में पिज्जा और कोल्ड ड्रिंक भी मांगी है। अब हम जब भी माँ के साथ मंदिर जाएँगे ना तो अपनी इस इच्छा को भगवान की पेटी में डाल देंगे।
तभी उन्हें लगता है कि उनकी माँ आ गई तो वो जल्दी से
डर के मारे जल्दी में उन कागजों को कोने में रखे उस नए बर्तन में छुपा देते हैं।
आ गई ममता तुम, जल्दी से कुछ खाने को बना दो, आज बहुत भूख लग रही है।
पर जैसे ही ममता अंदर गई तो उसने देखा कि उसके चूल्हे के पास
के पास केक, पिज्जा, कोल्ड ड्रिंक, शाही पनीर, दाल मखनी, नान, चाउमीन, गुलाब जामुन और भी बहुत सी चीज़ें रखी हुई होती हैं। ये चमत्कार कैसे हुआ? अरे बिट्टू, ये तो वही खाना है जो हमने भगवान से मांगा था। फिर सारी बात अपनी माँ को बताती है। लेकिन ये कैसे हो सकता है? फिर प्रिया एक बार फिर कागज़ पर आइसक्रीम लिखकर उस बर्तन में डाल देती है। देखते ही देखते उसमें से एक तेज रोशनी प्रकट होती है और फिर आइसक्रीम का ढेर लग जाता है। है जादू? इसका मतलब ये कोई जादुई बर्तन है? मतलब कोई चमत्कारी शक्ति थी जो हमारी मदद के लिए आई थी। वाह माँ, आज तो मज़ा ही आ गया। हाँ बेटी, लेकिन अभी भी हमारी तरह कई ऐसे गरीब होंगे जो शाही दावत खाने के लिए तरसते हैं। इसलिए इस जादुई बर्तन की मदद से हम सब गरीब लोगों को दावत देंगे।
पूरे गाँव को उस शाही खाने की दावत दी जाती है। अब वो सब लोग खुशी खुशी रहने लगे। अमीर बहू का पटियाला सूट।
हर किसी को अलग अलग तरह के कपड़े पहनने का शौक होता है। किसी को वेस्टर्न तो किसी को इंडो वेस्टर्न। लेकिन हमारी सुनैना को देसी स्टाइल के कपड़े पहनने का शौक था और उसमें भी खासकर पटियाला सूट। वो एक अमीर घर की लड़की थी, इसलिए हर रोज अलग अलग तरह के पटियाला सूट पहना करती थी। कॉलेज में सभी लड़के सुनैना के दीवाने थे, लेकिन वो दीवानी थी तो बस अचल की, जो कि बिहार के एक मिडिल क्लास परिवार का लड़का था। सुनैना और अचल फ़र्स्ट ईयर से ही एक दूसरे को पसंद करने लगे थे और कॉलेज खत्म होने के
के बाद दोनों ने शादी कर ली।
सुनैना ने पटियाला सूट पहनना नहीं छोड़ा। शादी के बाद भी वो साड़ी की जगह पटियाला सूट ही पहनती
एक दिन उसकी सास उससे कहती है,
कहती है।
ये क्या बहू, आज भी तूने ये पटियाला सूट पहन लिया, ऊपर से इसमें बाजू भी नहीं लगवाई। मुझे तो लगता है टेलर ने तेरा कपड़ा मार लिया और इतना सा सूट बनाकर दे दिया। इसकी कुर्ती तो देख, ये तो शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाती है। अरे ये कुर्ती कम और टॉप ज़्यादा लग रहा है। तू तो मुझे उस मोए टेलर का नाम बता, मैं अभी जाकर उसकी गर्दन मरोड़ती हूँ। माँ जी, ये टॉप नहीं बल्कि शॉर्ट पटियाला है, जो मैंने बड़े डिज़ाइनर से बनवाया है। और ये साड़ी वाड़ी ना मुझसे तो नहीं पहनी जाती। बहू, तेरे इस पटियाला सूट से तो मैं परेशान ही हो गई हूँ। अपनी सगाई से लेकर रोके तक, मेहंदी, हल्दी, हर जगह तूने पटियाला ही पहना है। यहाँ तक कि अपनी मुँह दिखाई पर भी तूने पटियाला ही पहना। ना जाने मुझे कब तुझे साड़ी में देखने का मौका मिलेगा। तो इसमें बुराई ही क्या है? और आपको तो खुश होना चाहिए, आपको इतनी सुंदर और मॉडर्न बहू मिली है। और देखो तो ये पटियाला सूट क्या जचता है मुझ पर। उफ, इस पटियाला सूट वाली बहू को समझाना तो पत्थर पर सर मारने जैसा है। खैर, मुझे क्या, मैं तो चली अपने कमरे में आराम करने। अपनी बहू के आगे सरला भी
सरला भी हार मान गई और वो अपने कमरे में चली गई।
है तो वहीं सुनैना किचन में खाना बनाने की तैयारी पर लग जाती है। सुनैना की देखम देख अब आस पड़ोस की बहुएँ भी अपने लिए पटियाला सूट बनवाकर पहनने लगती हैं।
इससे परेशान होकर कुछ औरतें
के पास आती हैं। अरे सरला, तेरी बहू ने तो हमारी बहुओं को भी बिगाड़ दिया। उसे देख, अब तो हमारी बहुएँ भी पटियाला सूट ही पहनती हैं। इसके अलावा वो और कुछ पहनना ही नहीं चाहती। मुझे तो लगता है मेरी बहू इस दिल्ली शहर को दूसरा पंजाब बनाकर छोड़।
ऐसे ही दिन बीतते रहे।
एक रोज सरला अपनी बहू से, सुनैना बहू, गाँव से तेरे दादा ससुर जी का फ़ोन आया था। उन्होंने तुम दोनों के लिए कोई पूजा रखी है और वो चाहते हैं कि हम सब उसमें ज़रूर आए। ठीक है मम्मी जी, फिर तो मैं आज ही अपने लिए शॉपिंग कराती हूँ।
फिर तीन दिन बाद सरला अपने पति और सास के साथ गाँव जाती है।
है, जहाँ स्टेशन पर उतरते ही सुनैना को देख गाँव के लड़कों का मुँह खुला का खुला रह जाता है और वो सभी उसका पीछा करते करते उनके घर के बाहर तक आ जाते हैं। तभी सुनैना के दादा ससुर, जो कि घर के आँगन में बैठे हुक्का पी रहे थे, उनकी नज़र उन लड़कों पर पड़ती है और वो उन लड़कों को डांटते हुए कहते हैं।
अब क्या बात है? ये क्या जमघट लगा रखा है भाई, है? क्या तुमने कभी किसी शहरी लड़की को नहीं देखा क्या, है? चलो चलो भागो यहाँ से, चलो।
अरे लड़कियाँ तो बहुत देखी हैं, लेकिन ऐसे पटियाला सूट पहनने वाली नहीं देखी ना।
अब जाते हो या या उठाऊं लाठी, है?
अरे अरे चलो भागो यहाँ से, नहीं तो ये बुढ़ा हमें खामखा मार देगा। अरे चलो जल्दी।
इसके बाद सुनैना की सास सरला साड़ी का पल्ला कर अपने सर पर रखकर अपने ससुर के पैर छूती है, जबकि सुनैना उनके पैर नहीं छूती और ना ही पल्ला करती है। ये देख सरला का ससुर उससे कहता है,
सरला बहू, तेरे अंदर हमारे घर के तौर तरीके, पहनावा सब है, लेकिन ये सब गुण तू अपनी बहू को नहीं सिखा पाई। तभी तो अपनी सास को अपने से बड़े के पैर छूते देख भी उसे अक्ल नहीं आई। ऊपर से साड़ी की जगह ये क्या छोटा सा कुर्ता पहन कर आई है। देखो बहू, इस गाँव में मेरी बड़ी इज़्ज़त है और मैं नहीं चाहता कि इसकी वजह से वो मिट्टी में मिल जाए, समझी?
माफ़ कीजिएगा ससुर जी, अगर आपको कुछ बुरा लगा हो तो।
बुरा तो मुझे इसका ये पहनावा लग रहा है, जो ये पहन के आई है। अरे शहरों में तो तुम जो मर्ज़ी पहनो, लेकिन गाँव में तो कम से कम साड़ी पहनकर आना चाहिए ना, वही हमारी संस्कृति है। लेकिन मुझे नहीं लगता तेरी ये बहू तेरे काबू में भी है।
मुझे माफ़ करना ससुर जी, इसकी तरफ़ से मैं माफ़ी मांगती हूँ। फिर सरला गुस्से में सुनैना से कहती है, देख बहू, मैंने आज तक तुझे कुछ भी पहनने से नहीं रोका, लेकिन अब कम से कम गाँव में तो मेरी इज़्ज़त रख लो और ये पटियाला सूट छोड़कर साड़ी पहन लो, और जब तक यहाँ हो तब तक कम से कम साड़ी ही पहनना। सुनैना को अपनी गलती का एहसास होता है।
का एहसास होता है और वो माफ़ी मांगते
मुझे माफ़ कर दीजिए माँ जी, आज मेरी वजह से आपको कितना सुनना पड़ा। जब आप मेरी पसंद नापसंद का ध्यान रखती हो तो फिर मुझे भी आपकी पसंद का ध्यान रखते हुए साड़ी पहनकर ही गाँव में आना चाहिए था। अब मैं यहाँ साड़ी पहनकर ही रहूँगी। जब आप मुझे शहर में कुछ भी पहनने से नहीं रोकती तो फिर मैं क्यों नहीं गाँव में आपकी पसंद का पहन सकती हूँ? बस आप मुझे दस मिनट दीजिए, मैं अभी आई।
फिर सुनैना ने फटाफट साड़ी पहनी और वो अपनी सासू माँ के पास आई।
पहली बार साड़ी में अपनी बहू को देख सरला बहुत खुश होती है। फिर सर पर पल्ला रखकर
तर उसने अपने दादा ससुर के पैर
है, जिसे देख उसके दादा ससुर हँसते हुए कहते हैं।
अरे वाह, इतनी जल्दी इतना बदलाव, शाबाश। अब लग रही हो ना यादव खानदान की बहू, सदा खुश रहो बेटा।
इस तरह सुनैना अपने पटियाला सूट से साड़ी पर आ जाती है। अपनी सास की बात का मान रखते हुए वो अपने दादा ससुर की इज़्ज़त भी बचा लेती है और जब तक गाँव में रहती है साड़ी ही पहनती है। उसमें ये बदलाव देख उसकी सास और पति भी बहुत खुश थे।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानियाँ पसंद आई हो तो like, share, comments and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.